गुद मॉर्निंग एवरीवन इस्टार्ट करते हैं नेक्स्ट पद ब्रहमर गीत का परसंक्या 10 इसमें कहते हैं उधों जब गोपियों को संदेश देते हैं तो गोपियां कहते हैं उधों से कि हमारी जो दशा है वो बहुत ही दैनिये हैं अर्थाथ उधों जो हैं गोपियों को बार बार समझाते हैं निराकार ब्रहम के बारे में लेकिन स्री कृष्ण के विरह में जो व्याकुल गोपिया हैं उनकी विरह दशा जो है उसका वरनर करते हैं कभी कहते हैं कि निस्र दिन बरसत नैन हमारे सदा रहित बरसा रितु हम पर जबते स्याम सिधारे तो गोपियां उधो से कहती हैं हे उधो श्री कृष्ण के विरह में हमारे नेत्रों से रात दिन जो है आसू बरस्ते रहते हैं अर्थात हम श्री कृष्ण के विरह में इतने दुखी है कि हमारे आखों से आसूं का निकलना जो है वो बंद ही नहीं होता है सदा रहित बरसा रितु हम पर गोपिया कहती है कि जो बरसा रितु है वो सदा ही हम पर पूरे साल चाही रहती है कहते हैं वर्षा रितु का तो एक समय होता है कि आती है और चली जाती है लेकिन श्री कृष्णी के विरह में हमारे नेत्र जो हैं वो दिन रात बरस्ते रहते हैं अर्थात हमेशा जो है वर्षा रितु ही हम पर चाही रहती है कोपिया कहती है जब से श्री कृष्णी यहां से गए है तब से ऐसा लगता है कि हमारे लिए हर समय वर्षा रितु चाही रहती है मतलब अनिक किसी रितु को तो हम जानते ही नहीं है द्रग अंजन ना रहत निसिवासर करकपोल भेकारे द्रग मानी होता है नेत्र अंजन मानी होता है काजल कहती है कि किन्तु यहां तो जो दिन रात है हमारी आखों में काजल नहीं रुक पाता निसिबासर मतलब दिन रात कहते हैं कि हमारी नेत्रों में जो काजल लगाता वो भी रुक नहीं पाता है कर कपोल भेकारे कहते हैं कि इतनी अधिक नैनों से आसूं के रूप में बर्खा हो रही है बरसात हो रही है कि जो काजल लगाया है उसके कारण हमारे जो कपोल है जो गाल है वो भी सब काले काले हो जाती है अर्थात कहने का अर्थ है कि वो दिन रात कृष्णी के वियोग में रोया करती है जिसके कारण उनकी नेत्रों पर जो काजल लगा हुआ है वो वह कर उनके गालों पर फैल जाता है और उसे पोच्टे पोच्टे हमारे जो कपोल हैं वो काले पड़ गए हैं कंचु की पट सोखत नहीं कब हों कंचु माने होता है आचल या चोली का वस्त्र पट माने कपड़ा कहते हैं Kay up कि अधिक आखों उसे कि आज़ों की धाराएं जो हैं हर वकद हम पर बहती रहती हैं के आउंखों को पोच्टे के कारण जो वस्त्र है वो कभी भी सूखता नहीं है उसी तरह हमारी जो वस्त्र है उर्विच बहत पनारे कहती हैं कि इतना अधिक हम कृष्ण के वियोग में रोते हैं कि हमारे हिर्दे में अर्थात वक्षस इस्थल पर जो है हर समय धारा ही बहती रहती है मतलब आसूं के पनारे पनारा माने होता है बहुत अधिक प्रवाह किसी चीज़ का जल का पानी का तो उसी की तुलना यहां पर की गई है कि कृष्ण के वियोग में हम इतने अधिक व्याकुल हैं कि दिन राद जो है आसूं के पनारे अर्थात आसूं की धाराएं बहा करती हैं जिससे जो हमारा वस्त है वो कभी भी सूख नहीं पाता है कहते हैं कि आसूं की धारा के कारण अर्थात मतलब आसूं में डूग गया है ऐसा लगता है कि एक पल भी जो है वो मुझसे दूर नहीं है पल ना जात रिस्टारे कहते हैं कि एक भी पल ऐसा नहीं होता है जिस वक्त उसे टार दिया जाए अर्थार ऐसा नहीं होता है कि किसी विच्छाण हम स्री कृष्ण को भूल जाएं अर्थार रिस्ट माने होता है किसी से नाराजगी कहते हैं कि ऐसा कोई भी पल नहीं होता है कि जिस से एक पल को भी हमारा क्रोध जो है दूर नहीं होता है सूर्दास प्रभू या परेखो गोकुल काहे विसारो सूर्दास के प्रभू श्री कृष्ण से गोपिया कहती है कि हे उदो यहे परेखो वाने पश्चाताप यह पश्चाताप होता है कि हे गोकुल तुमने ब्रज को क्यों भुला दिया मतलब गोकुल को क्यों भुला दिया हमको तो इस बात पर बड़ा पश्चाताब है एक की आखिर किस कारण से श्री कृष्ण ने गोकुल को भुला दिया है मतलब गोपिया इतने विरहने हैं और ये नहीं समझ पाती है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि सुर्दास के प्रभु श्री कृष्ण ने गोकुल को पूरी तरहे से भुला दिया है यहाँ पर गोपियों का अनने प्रेम व्यक्त हुआ है भाषा ब्रश भाषा ही है अनप्रास इवं प्रश्ण सब्दा वली है मतलब प्रश्ण पूछा गया है कि क्यों भुला दिया है हमें आकर प्रश्ण ने और उसके बाद जो रस है शांत रस है छंद जो है गेपद है नेक्ट पर देखते हैं तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं गया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और जो भी आपके स्लेबस चूट किया है उसको आप अपने यूटूब चैनल से हिंदी का चैनल हिंदी का टॉपिक जो है वो क्लेयर कर लीजेगा और नेक्स्ट वीडियो में आप संदी और समाश की ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि जल्द ही हम वीडियो एक से दो दिन में पोस्ट करने वाले हैं तो नेक्स्ट पत देखते हैं पस्तन क्या ग्यारा उधो भली भई ब्रज आए बिदी कुला लेकीने काचे घटते तुम आनी पकाए अब गोपियां उधो से कहती हैं कि अच्छा ही हुआ कि तुम ब्रज आ गए उधो भली भई ब्रज आए मतलब गोपियां उधो से कहती हैं हे उधो अच्छा ही हुआ कि तुम कम से कम श्रीक्रश्न का संदेश लेकर ब्रज आए तुम विधी माने होता है विधाता, कुलाल माने होता है कुम्बकाल, कीने माने किया था, काचे माने कच्चा, घट माने शरीर कहते हैं कि जिस विधाता रूपी कुम्हार ने शरीर रूपी कच्चा घटा दिया था, ते तुम आनी पकाए, उसे आकर तुमने पका दिया है अर्थात, शरी क्रेश्न का जो प्रेम था, वो जो अभी तक कच्चा था, लगता था कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि केवल ब्रह्म है, तुमने यहां आकर उस प्रेम को जो है और भी पका कर दिया है रंग दीनों हो कानहा सावरे, कहते हैं कि इतनी बाते तुमने कानहा की करके, उनके सावरे के रंग में हमको और भी ज़्यादा रंग दिया है अर्थात, जो प्रेम अधूरा था, वो तुम्हारी बातों को सुनकर, तुम्हारे संग तर्क वितर्क करके, और भी वो रंग जो है, पका हो गया है अंग अंग चित्र बनाएं, कहते हैं कि हमारा जो शरीर है, जो पका हुआ शरीर है, कच्चे घड़े का, इस पर जो है, सिर्व सावरे के रंगों के चित्र ही बने हुए है अर्थात, हमारे अंग अंग पर हमारे आराध्य शरीक्रश्न का ही नाम दिखाई देता है पाते गरे न नैन नहते हैं, पाते गरे मने गल नहीं पाते हैं, नैन मने नेत्रों से जो आसू निकलते हैं कहते हैं कि हम इतने विरह में हैं कि हमारे जो नेत्रों से आसू हैं वो निकलना बंद नहीं होते हैं पाते मने होता है गिरना गरे मने गिरना पाते मने गल नहीं पाते हैं कि हम लोग श्री क्रेश्न के रंग में इतना रंग गए हैं इतना पक्के हो गए हैं कि इतने आसूं के बहने के बाद भी ये जो शरीर रूपी कच्छे घड़ी की काया है ये कम नहीं होती है अवधी अटा पर चाहे कहते हैं कि समय जो है वो अटारी की भाती शाता जा रहा है मतलब समय दिन प्रति दिन दिन प्रति दिन समय की अवधी जो है वो बढ़ती चली जा रही है लेकिन हम जो है श्री कृष्ण के प्रेम को भूल नहीं पा रहे हैं ब्रज करि अवा जोग इंधन करि गोपिया उधो से कहती है कि हे उधो तुमने ब्रज आकर अवा रूपी जो जिसमें अवा मने होता है जिसमें कुमार जो है अपने बरतन मिट्टी के पकाता है उसको कहा किया है तो कहते हैं गोपियां उधो से कहते हैं हे उधो तुमने ब्रज आकर योग मतलब जो बरतन रूपी आवा है उसमें योग रूपी इंधन को लगा दिया है और सुरति आनी सुलगाए और सिरी क्रिश्न की इस्मरण रूपी जो अगनी थी उसको सुलगा दिया है अड़तात इ शांत बैठे थे प्रतिक्षा में थे कि क्रिश्ण वापस आएंगे लेकिन तुमने ब्रज आकर जिस इस्थान पर कच्चे पात्र को पकाया जाता है उसमें योग रूपी इंधन डालकर हमारे क्रिश्न के प्रति सुमिरन रूपी अगनी को और अधिक सुलगा दिया है फूक उसास ब्रह प्रजरनी संग ध्यान दरस सेराय कहते हैं कि फूक उसास कहते हैं कि तुमने हमारे विरह की अगनी में प्रजनी माने होता है लपटे कहते हैं कि तुमने हमारी विरह की अगनी में फूक डाल कर उस अगनी की लपटों को और तेज कर दिया है अर्थात जो विरह की अगनी थोड़ा शान्त थी उसको तुमने अपने योग रुपी इंधन को दिखा कर मेरे जो उच्छास थी जो सांसे थी उस विरह अगनी को उसकी लप्टों को और अधिक बढ़ा दिया है ध्यान दरस सियराए कहते हैं कि और ध्यान का उगदेश देकर हमारी उस अगनी को सीतल करने का प्रयास किया है अर्थाथ जो क्रेशन के प्रेम में पका हुआ ये शरीड था उसमें योग रुपी इंधन तुमने डाल कर उस विरह की अगनी को भूप कर तुमने उसे शांत करने का जतन कर दिया है अर्थाथ ध्यान दरस से राए अर्थाथ उसका सुमिरन करके हमें और भी शिकलता दे दी है अर्थाथ मेरा प्रेम जो है जब घड़ा पकने के बाद ठंडा हो जाता है तो वो कठोर हो जाता है इसी तरह क्रेशन के प्रेम में जो विरह अगनी जल रही है वो उसको बढ़ा कर वो और अधिक शांत हो गई है अर्थाथ क्रेशन का ध्यान करा के तुमने हमारी विरह की अगनी को और शिकलता पहुचा दी है अर्थात हमारा कृष्ण के प्रति जो प्रेम है वो और अधिक बढ़ गया है भरी सपूरन सकल प्रेम जल, सपूरन मने होता है संपूर, कहती है कि जो प्रेम रूपी जल था अब तो वो सम्पोन रूप से भर गया है मतलब हमारी खिर्दे में कोई भी ऐसा इस्थान नहीं बचा है जहां क्रिश्न का प्रेम ना हो मतलब सकल प्रेम जल कहते हैं कि हमारी घट रूपी शरीर है जो काया रूपी घड़े का शरीर है इसमें प्रेम रूपी जल जो है वो पूरी तरहें से भरत गया है छुवन न कावु पाए कहते हैं कि इसे जो है अब कोई अन्य जो योग साधना है इसे छू नहीं पाएगी क्योंकि हमारा मन तो शिरी क्रश्न के प्रेम रूपी जल से पूरी तरहें से भरा हुआ है पुर्दास के प्रवुशरी कृष्ण जो हैं वो राज काज के мतलब जो राज्य के कार्ये हैं उन कार्ये से गए हुए हैं। और नंद, नंद, कर लाए hill और कैते हैं कि नंद जो शरी वहाँ पर रहने के लिए गए हैं वह वापस अवश्य आजाएंगे अर्थात आज भी गोपियों को उनका इंतजार है कि शरी कृष्ण जो है राज कार जी के कारे से बाहर मतुरा गए हुए हैं और वह जो है नंद नंदन जो है ये शोदा और ना बाबा नंद हैं वह उन्हे देखते हैं नेक्षट पत देखें अक्यां हारी दर्शन की भूखी कैसी रहित रूप रस राची ये बतियां सुन रूखी अब गोपियां उधों के निर्गुण उबदेश का खंडन करती है मतलब बहुत हुआ गोपियां उधों के निराकार ब्रह्म का जो उबदेश दे बस अब आखरी इच्छा है कि श्री कृष्ण के दर्शन हो जाए और उसके बाद चाहे ये आखे जो है हमीशा के लिए बंद हो जाए अखियां हरी दर्शन की भूकी गोपियां उधो से कहती है कि हे उधो जी हम लोगों की आखे जो है भगवान श्री कृष्ण के दर्शन के लिए व्याकुल रहती है अर्थात हर समय सिर्फ ये आखे जो है उन्ही के दर्शनों के लिए ललायत रहती है कैसे रहित रूप रसराची कहते हैं कि यह अत्यंत है आश्चर है कि हम योग साधना की जो बाते हैं यह समझ नहीं सकते रूखी सुखी यह बतियां सुन रूखी कहते हैं कि हमारा कैसे रहित रूप रसराची कहते हैं कि हम कैसे उस रंग रूप को में रख जाए मतलब जो रंगे हुए हैं जो हम श्री कृष्ण के रूप और रंग में रचे हुए हैं तुम्हारी ये निराकार ब्रह्मे की बाते सुनकर उसमें कैसे रम जाएं अर्थात जो योग साधना संबंदी रूखी सूखी बाते सुना कर तुम और हमें आनंद में लीन नहीं कर सकते अर्थात पहवान श्री क्रश्न के रूप और आनंद में लीन रहने वाली ये आखे अभी तक कैसे ठीकी है अवधि गनत एक टक मग जोवत जब इतनो नहीं जोखी जोखी मानि होता है दुखी हुई कहते हैं कि अवधि गनत समय गीनते जा रही हैं कि जब से श्री क्रश्न कहें हैं हम उनकी प्रतीक्शा में एक एक दिन गिन रहे हैं मतलब भगवान के आने के प्रतिक्षा में एक टक मग जोवत कहते हैं कि अपने आराद्य शीरेख क्रेश्ण के आने में हम एक टक मतलब एक द्रेश्टी लगा कर उनका रास्ता जोवत्माने देख रही है तब इतनों नहीं जोके तब हम इतने दुखी नहीं हुए हैं चितना कि तुम्हारा ये योग साधना का संदेश सुनकर हमें दुख हो रहा है अर्थात कहने कारते हैं कि आप जब तक नहीं आये थे और योग का उगदेश नहीं दिया था तब तक ये आखे जो हैं भगवान के आने की पृतिक्षा में एक टक होकर उनकी रह देखती थी और अवधी के दिनों को गिना करती थी जिससे किन्तु जब से आकर योग का संदेश दिया है तब से अक्यन थी व्याकुल और दुखी हो गई है अब योग जोग संदेश सुन सुन कर मेरी आखे जो है शिरी क्रिश्न के दर्शनों के लिए और अधिक अकुलानी हो गई है अर्थात और अधिक बेचैन और दुखी माने दुखी हो गई है बारक वह मुख आनी दिखाऊ हूँ दो ही पह पिवत पतु की अब गोपिया जो है उधो से कहते हैं बारक माने एक बार मुख माने चेहरे को आनी माने लाकर दिखाऊ माने दिखाऊ दो दुई पह पिवत पतु की कहते हैं दुई माने दुख कर पह माने दूध को पिवत माने पीते थे पतु की माने पत्ते के दोने में मतलब जो दोना होता है पत्तों का उस पे रखकर दूद पीना तो कहल गोपियां उधों से कहती हैं हे उधों जी बस आप से इतना अनुरोध है कि आप एक बार शिरी कृष्ण के मुख को लाकर अरथा शिरी कृष्ण को गोपुल लाकर उनके दर्शन करा दीजिए दुः प्यवत पत्तों की कहते हैं कि जब वो दूद पीते थे तो पत्तों में दुहगद पीते थे मतलब पत्ते का दोना बना कर उसमें पीते थे श्री क्रेशन के बियोग से जो है वो इतना ज़्यादा दुखी है कहते हैं कि वही एक बालचवी जो है आप लाकर श्री क्रेशन की दिखा दीजिए सूर सुकत हटिनाव जलावत ये सरिता है सुखी सरिता मानी नदी सुकत मानी होता है रेत और हटी मानी होता है जो हट योग है तो कहते हैं कि शरी क्रेशन के वियोग से हम लोगों का हिर्दे जो है वो सुखी हुई नदी के समान हो गया है मतलब श्री क्रेश्न के वियोग में हम लोगों का हिर्दे जो है ये सूखी हुई नदी के समान हो गया है आप बालू में हट नाव चलावत कहते हैं कि आप बालू में नाव मत चलाइए अर्थात कहने का अर्थ है कि असंभो प्रयास मत कीजिए क्योंकि हम तो श्री क्रेश्न के प्रेम में रंगे हुए हैं और आपका जो ये निराकार ब्रह्म का उदेश है ये हमारे किसी भी काम का नहीं है इसलिए जो रेत में बालू है जो कभी चली ही नहीं सकती अर्थात हमारे हिर्दे पर श्रीक क्रश्न के अलावा किसी और का रंग नहीं चड़ सकता तो आप जो है सिर्फ क्रश्न की एक छवी दिखा दीजिए अर्थात मेरी जो बेचैन आखे हैं उनको चैन हो जाए और ये जो योग का संदेश है ये मुझे मत दीजिए अर्थात आप प्रेम से वंचित करने का प्रयास ना कीजिए अर्थात कहने का अर्थ है कि जो उपदेश दिया गया है कि गोपियां स्रीक्रश्न से इतना प्रेम करती है कि उनके हिर्दय में क्रेश्न के अलावा अन्य किसी का कोई इस्थान नहीं है ये सूर्दास का ग्रवर्गीत यहां पर पूरा कम्प्लीट हो जाता है और टोटली वीडियो आपकी प्लेडिस्ट में डाल दी गई है क्लास 11 के नाम से और हिंदी व्याकराण और हिंदी साहिति का इतिहास जो है वह भी प्लेडिस्ट पर है जिन लोगों को देखना है अपने एक्जाम की प्रेप्रेशन कर करनी है वह लोग चैनल पर विजिट करके प्लेडिस्ट और क्लास 11 के नाम से पूरा स्लेवस से वह आप वाश कर सकते हैं अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत भाँत धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा लाइक और शेयर कर देजिएगा थैंक तक यू